नमस्कार मित्रों, Satya Vachan की एक और श्रृंखला में हम आपका हृदय से स्वागत करते हैं। परमेश्वर का मनुष्य के साथ अद्भुत लगाव है। मैंने बार-बार इस बात को बताने का प्रयास किया है कि आप परमेश्वर की दृष्टि में कितने महत्वपूर्ण हैं, कितना परमेश्वर आपसे प्रेम करता है। उसने आपको सबसे अलग बनाया है। आरंभिक मनुष्य आदम को उसने पूर्ण पवित्रता के साथ, स्वतंत्रता के साथ, अपनी स्वरूप में, अपनी समानता में बनाया था, क्योंकि उसने मनुष्य को अपने से थोड़ा ही कम बनाया है। उसने हमें अपनी समानता में बनाया है। लेकिन मनुष्य स्वतंत्रता का गलत उपयोग कर पाप में गिर गया और परमेश्वर के साथ मधुर संबंध विच्छेद हो गया, अलग हो गया, छिन्न भिन्न हो गया। लेकिन उसने मनुष्य को वैसे ही नहीं छोड़ दिया। मनुष्य को पुनर्स्थापित करने का उसने काम किया कि वह अपनी पूर्व अवस्था में वापस आ जाए। दोस्तों, हम Satya Vachan में बाइबल का क्रमवार अध्ययन करते हुए गलातियों की पत्री से इस पापी अवस्था से विश्वास के द्वारा धर्मी घोषित होने के संबंध में विस्तार पूर्वक देख रहे हैं। मसीही जीवन आस्था से बढ़कर परमेश्वर के साथ संबंध बनाने के बारे में है। यदि आप भी सुनिश्चित नहीं है कि आपका संबंध परमेश्वर के साथ है या नहीं है, तो गलातियों का अध्ययन आपको परमेश्वर के साथ संबंध स्थापित करने में, बनाने में और आगे बढ़ाने में सहायता प्रदान करेगा। आइए हम आज के अध्ययन में आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ें और गलातियों की पत्री पाँच अध्याय उसके तेरह पद को पढ़ें। यहाँ पर लिखा है, हे भाइयों, तुम स्वतंत्र होने के लिए बुलाए गए हो, परंतु ऐसा ना हो कि यह स्वतंत्रता शारीरिक कामों के लिए अवसर बने, वरन प्रेम से एक दूसरे के दास बनो। मसीही जीवन जीने के तीन शैलियाँ हैं। दो तो लाभकारी नहीं हैं, एक रूढ़िवादी है जिसके बारे में पौलुस कह रहा है, दूसरी है व्यभिचारिणी जीवन जिसके बारे में पौलुस ने रोमियो की पत्री अध्याय छह में लिखा, उद्धार प्राप्त करके भी पाप में जीवन जीना, जिसके लिए पौलुस कहता है कदापि नहीं। आप पाप में जीवन जीकर विश्वासी नहीं हो सकते।
आप पाप में गिरेंगे तो अवश्य, परंतु निकल आएंगे। उड़ाव पुत्र सुअरों के बाड़े में था, परंतु वहां रुक नहीं सका, बाहर निकल आया। अतः मसीही जीवन न तो रूढ़िवादी है और न ही निष्काम जीवन है। तीसरी जीवन शैली है स्वतंत्रता का जीवन। इस अध्याय के शेष भाग में पौलुस हमें इस जीवन के जीने की विधि सिखाएगा। मेरे मित्रों, रूढ़िवादी जीवन में दस आज्ञाएं ही नहीं, विधि विधान का एक प्रारूप है जिस पर आज अनेक विश्वासी आचरण करते हैं। वह आपसे कहेंगे, कहीं नहीं जाना, क्या करना है, क्या नहीं करना है। मुझे एक महिला का स्मरण आता है जो बाइबल की शिक्षा देने में असाधारण थी। एक बार एक संत ने आकर मुझसे पूछा, क्या आपके विचार में वह वास्तव में विश्वासी है? वह तो सौंदर्य प्रसाधनों का उपयोग करती है। किसने कह दिया कि सौंदर्य प्रसाधनों से किसी के विश्वास का प्रभाव प्रकट होता है? मैंने उससे कहा कि मसीह की स्वतंत्रता में निर्वाह करती है। उसकी आयु ही ऐसी थी कि उसे कुछ अधिक सौंदर्य प्रसाधनों का उपयोग करना होता था। सच तो यह है कि क्रीम पाउडर से उसे अधिक लाभ नहीं हो रहा था, परंतु वह मसीह में स्वतंत्र थी। आपका मांस खाना या न खाना परमेश्वर के समक्ष ग्रहण योग्य होने का कारण नहीं है। इसी प्रकार सौंदर्य प्रसाधनों का उपयोग करना या न करना आपको परमेश्वर के ग्रहण योग्य नहीं ठहराएगा। पौलुस कहता है कि आप प्रत्येक आज्ञा का पालन करके भी मसीही जीवन नहीं जी सकते। यदि आप दस आज्ञाओं का पालन करें और मनुष्यों द्वारा स्थापित नियमों का भी पालन करें तो भी आप मसीही जीवन नहीं जी पाएंगे। अब कुछ ऐसे लोग भी हैं जो दो परस्पर विरोधी जीवन शैलियों का पालन करते हैं। वे रूढ़िवादियों के समान अतिवादी हैं। मसीही जीवन दोनों में से कोई भी नहीं है, वह स्वतंत्रता का जीवन है। आगे कहता है, ऐसा ना हो कि यह स्वतंत्रता शारीरिक कामों के लिए अवसर बने। अनुग्रह का सुसमाचार विश्वासी के लिए क्या करता है? यह अनुग्रह है, व्यवस्था नहीं, जो हमें बुराई से मुक्त करा के भलाई करवाती है। अनुग्रह हमें पाप के लिए नहीं, पाप से मुक्ति दिलाता है। विश्वासी के मन में परमेश्वर को प्रसन्न करने की कामना होनी चाहिए, इसलिए कि वह पुत्र है, वह दास है, परंतु इसलिए कि वह पुत्र है और पिता को प्रसन्न करने की लालसा उसके मन में है। मेरे मित्रों, वह परमेश्वर की इच्छा पूरी करता है।
भय के कारण नहीं कि परमेश्वर मानो बैरी है, परंतु इसलिए कि वह स्वयं चाहता है, क्योंकि परमेश्वर उसका मित्र है। परमेश्वर उससे प्रेम करता है। वह परमेश्वर की सेवा इसलिए नहीं करता कि उस पर व्यवस्था का दबाव है, परंतु वह इसलिए परमेश्वर की सेवा करता है कि उसके भीतर एक सिद्धांत है, वरन मसीह का जीवन है। हम परमेश्वर की सेवा करते हैं क्योंकि हम उससे प्रेम करते हैं। प्रभु यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, यूहन्ना रचित सुसमाचार चौदह अध्याय उसके पंद्रह पद में, यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो मेरी आज्ञाओं को मानोगे। मैं सदा यही सोचता हूं कि क्या कभी किसी शिष्य ने कहा मैं तुमसे प्रेम नहीं करता, और प्रभु ने कहा हाँ, मेरी आज्ञा मानने की बात भूल जा। आज्ञा पालन का आधार उसके साथ प्रेम के संबंध हैं। मेरे मित्रों, हर प्रकार का विधि विधान नकारात्मक भलाई ही उत्पन्न करेगा। वे कभी भी सकारात्मक भलाई के स्तर तक ऊपर नहीं उठेंगे, जहां मनुष्य परमेश्वर से प्रेम के कारण उसे प्रसन्न करना चाहता हो। वह इसी आधार पर हमसे सेवा चाहता है। अब पौलुस इसका सारांश एक वाक्य में देकर अपना अर्थ स्पष्ट करेगा। आइए पढ़ें गलातियों के पत्री पांच अध्याय उसके चौदह पद लिखा है, क्योंकि सारी व्यवस्था इस एक ही बात में पूरी हो जाती है, तू अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रख। मेरे मित्रों, यहाँ व्यवस्था निम्नतम घटक पर लाई गई है। यह व्यवस्था पालकों की अग्नि परीक्षा है। तू अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रख, मात्र प्रेम। गलातियों के पत्र पांच के पंद्रह में लिखा है, पर यदि तुम एक दूसरे को दांत से काटते और फाड़ खाते हो तो चौकस रहो कि एक दूसरे का सत्यानाश न कर दो। मैं इस पद पर सदा ही प्रचार करना चाहता हूं। मैं इसका शीर्षक मसीही नरभक्षी रखूंगा। क्या आप जानते हैं कि अनेक कलीसियाओं में विश्वासी एक दूसरे को काटते और फाड़ खाते हैं? उनका काटना पागल कुत्तों के समान है। ऐसे घावों का कोई उपचार नहीं है। आप केवल कष्ट उठाते रहेंगे। आज बहुत पागल कुत्ते हैं, वे आपको काटेंगे और खा जाएंगे। दुर्भाग्य से आज संसार कलीसिया को अनदेखा करता है और मैं क्षमा चाहता हूं। इसका कारण है हमारी कलीसियाओं में बहुत अच्छे लोग हैं और अद्भुत प्रचारक हैं, परंतु विश्वासियों के जीवन मनुष्य को कलीसियाओं से दूर करते हैं।
मैं इसके उदाहरण देख चुका हूँ। मैंने वे कलीसियाएँ देखी हैं जिनमें परस्पर प्रेम नहीं है। वे एक दूसरे को काटते और फाड़ खाते हैं। यह बहुत बुरी बातें हैं। पौलुस कहता है कि विश्वास के द्वारा उद्धार पाकर व्यवस्था का पालन करने पर विश्वासी अनुग्रह से वंचित हो जाता है। अब वह कहता है कि उद्धार पाने वाले में आत्मा का फल उत्पन्न होना चाहिए। विश्वास द्वारा उद्धार और आत्मा में आचरण के द्वारा आत्मा का फल उत्पन्न होता है। अब पौलुस देह की लालसाओं और आत्मा के जीवन में तुलना करता है। यह संपूर्ण भाग कार्यविधि समझाता है। मेरे मित्रों, इस महत्वपूर्ण अध्ययन में प्रवेश करते हुए मैं अब तक के अपने अध्ययन को दोहराना चाहता हूँ और उसमें इस भाग को समायोजित करना चाहता हूँ। हमारे अध्ययन का विषय है आत्मा द्वारा शोधन। पद एक में पौलुस ने कहा कि मसीह ने हमें स्वतंत्रता के लिए स्वतंत्र किया है, अतः इसी में स्थिर रहो। मसीह ने हमें किस बात से स्वतंत्रता दिलाई है? पौलुस ने इस पत्र में अनेक बातें कही हैं। अध्याय एक के पद चार में वह कहता है, मसीह ने हमें इस वर्तमान बुरे संसार से छुड़ाया है, अतः हमें इसकी सेवा नहीं करनी है। अध्याय दो उसके पद बीस में वह कहता है, अब मैं जीवित न रहा, आप और मैं मसीही जीवन जीने की क्षमता नहीं रखते हैं। मसीह हम में यह जीवन जी सकता है। कैसी अद्भुत स्वतंत्रता। अध्याय तीन पद तेरह में वह कहता है कि हम व्यवस्था के शाप से मुक्त कराए गए हैं। हम व्यवस्था के दोषारोपण और दंड से बचाए गए हैं। सच तो यह है कि हमें व्यवस्था से ही मुक्ति दिलाई गई है। गलातियों के पत्र चार उसके चार और पांच पद में वह कहता है, जब समय पूरा हुआ तो परमेश्वर ने अपने पुत्र को भेजा जो स्त्री से जन्मा और व्यवस्था के अधीन उत्पन्न हुआ, ताकि व्यवस्था के अधीनों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको ले पालक होने का पद मिले। अब पौलुस देह की लालसा के जीवन और आत्मा के जीवन में अंतर समझाता है। यह उसका आदेश है। आइए पढ़ें गलातियों की पत्री पांच के सोलह में लिखा है, पर मैं कहता हूं आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी न करोगे।
यह पद मसीही जीवन का एक महान सिद्धांत प्रकट करता है। आत्मा के अनुसार चलो। चलो चलो के मूल यूनानी शब्द का अर्थ है चलना फिरना। यह शब्द यूनानी दर्शन शास्त्र की पृष्ठभूमि से है, जहां गुरु चहलकदमी करता हुआ शिक्षा देता था। हमारे जीवन का सिद्धांत यह है कि हम आत्मा में चलें। यदि हम ऐसा करेंगे तो शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी ना करेंगे। आज लालसा का अर्थ है बुरी अभिलाषाएं, परंतु यूनानी भाषा में इसका अर्थ यह नहीं है। यहाँ लालसा का अर्थ है शारीरिक रुचियां, जैसे संगीत, कला, भलाई करना आदि। अतः ये अधिकतर अनैतिक नहीं है। बहुत सी बातें स्वयं में बुरी नहीं होती हैं, परंतु वे आत्मिक बातों का स्थान ले लेती हैं। कुछ विश्वासी अपनी अभिरुचियों में ऐसे मग्न हो जाते हैं कि वे परमेश्वर के वचन से दूर हो जाते हैं। अधिकांश मसीही जन टीवी के सामने अनावश्यक कार्यक्रम में समय गंवाते हैं। मुझे गलत न समझें, हम सब टीवी देखते हैं। मैं उस नियम के अधीन नहीं हूं जो मुझे टीवी देखने से रोकता है। टीवी देखना शारीरिक लालसा है। यदि वह आपको आत्मिकता से दूर ले जाए तो वह गलत है। गलातियों के पत्री पांच के सत्रह में लिखा है, क्योंकि शरीर आत्मा के विरोध में और आत्मा शरीर के विरोध में लालसा करता है, और ये एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए कि जो तुम करना चाहते हो वह न करने पाओ। मेरे मित्रों, इस पद की लिपि में परिवर्तन लाने से इसका अर्थ अधिक स्पष्ट होता है। शरीर आत्मा का विरोध करता है और आत्मा शरीर का विरोध करता है, और दोनों एक दूसरे के विपरीत चलते हैं, जिससे कि तुम्हें जो करना है वह न करने पाओ, अर्थात पुराना स्वभाव जो करवाना चाहता है। यह विचार हेतु अत्यधिक महत्वपूर्ण पद है। शरीर आत्मा का विरोध करता है और आत्मा शरीर का विरोध करता है। विश्वासी का स्वभाव नया है। प्रभु यीशु ने निकोदेमुस से यही कहना चाहा था जब उसने कहा, यूहन्ना रचित सुसमाचार तीन अध्याय उसके छह पद में, जो शरीर से जन्मा है वह शरीर है और जो आत्मा से जन्मा है वह आत्मा है।
विश्वासी में पुराना शारीरिक स्वभाव रहता ही है और वह इस जीवन में उससे मुक्ति नहीं पाएगा। यह सोचना कि हम उस पुराने स्वभाव से मुक्ति पा लेंगे बहुत बड़ी भूल है। पहला यूहन्ना की पत्री एक अध्याय उसके आठ पद में लिखा है, यदि हम कहें कि हम में कुछ भी पाप नहीं तो अपने आप को धोखा देते हैं और हम में सत्य नहीं। मेरे मित्रों, यदि आप में सच नहीं तो आप झूठे के स्थान पर आ जाते हैं। हम में दो स्वभाव है, एक नया एक पुराना। रोमियो की पत्री के अंतिम भाग में वह यही कहता है, पौलुस ने स्वयं इन दो स्वभावों की उथल-पुथल का अनुभव किया था। अनेक विश्वासियों ने भी इसका अनुभव किया है। शरीर आत्मा का विरोध करता है और आत्मा शरीर का विरोध करता है। अतः हम जो करना चाहते हैं वह कर नहीं पाते हैं। नया स्वभाव पुराने से विद्रोह करता है। दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। वे एक दूसरे से संघर्ष करते रहते हैं। क्या आपने अपने जीवन में इसका अनुभव किया है? रॉबर्ट रॉबिन्सन का एक भक्ति गीत है जिसका अनुवाद इस प्रकार है, सब आशीषों के सोते आ और मेरे मन को तेरे अनुग्रह के गीत गवा। दया का सागर अनंत है, ऊंची स्तुति के गीत गवा। यह एक अद्भुत गीत है जिसका अंतिम पद है, भटकने की संभावना है प्रभु, मुझे बोध होता है, मेरे परमेश्वर को जिसे मैं करता प्रेम, उससे दूर होने की संभावना है। किसी ने कहा कि यह मेरा अनुभव नहीं है, मैं इसमें कुछ परिवर्तन लाना चाहता हूं। अतः कुछ गीत की पुस्तकों में ये शब्द हैं, आराधना की संभावना प्रभु मुझे लगती, प्रेम की संभावना उस प्रभु से जिसकी मैं करता सेवा। कौन सा सही है? दोनों ही सही है। मेरा स्वभाव है कि भटकूं और जिससे मैं प्रेम करता हूं उससे दूर हो जाऊं। कभी-कभी मेरा पुराना स्वभाव प्रभु से दूर होना चाहता है। क्या आपने कभी यह अनुभव किया है? मुझ में एक नया स्वभाव भी है जो परमेश्वर की आराधना करना चाहता है। कभी-कभी मैं अकेला ही कार चला रहा होता हूँ और मेरा मन परमेश्वर को पुकार उठता है, ओह प्रभु, तू कैसा महान है, मैं तुझसे प्रेम करता हूँ, तेरी आराधना करता हूँ। यह मेरे नए स्वभाव की अभिव्यक्ति है। मेरा पुराना स्वभाव उसकी स्तुति करने को और उससे प्रेम करने को अधीर नहीं होता है। प्रत्येक विश्वासी में एक नया और एक पुराना स्वभाव होता है। कुछ लोग कहते हैं, मुझे समझ में नहीं आता कि मैं आत्मा में आचरण करता हूं या नहीं। स्वयं को धोखा ना दे।
आप जान सकते हैं। पौलुस ने इसकी व्याख्या की है कि आप इससे चूके नहीं। गलातियों के पत्र पांच के अठारह में लिखा है, और यदि तुम आत्मा के चलाए चलते हो तो व्यवस्था के अधीन न रहे। परमेश्वर का पवित्र आत्मा हमें एक उच्च स्तर पर लाता है। अब पौलुस शरीर की लालसाओं की सूची देता है। गलातियों के पत्र पांच के उन्नीस में लिखा है, शरीर के काम तो प्रकट हैं, अर्थात व्यभिचार, गंदे काम, लुचपन। यह व्यभिचार धार्मिक पाप और सामाजिक पाप तथा व्यक्तिगत पापों की सूची है। आइए हम देखें व्यभिचार। व्यभिचार, वेश्यागमन, गंदे काम, अश्लील चित्र, लुचपन, पाश्विकता, परपीड़न, दूसरों को दुख देकर आनंद लेना आज का आम स्वभाव है। दूसरी बात हम देखते हैं धार्मिकता के पाप, प्रतिमा उपासक, जो कुछ परमेश्वर के स्थान में आए, जादू टोना, नशा, अन्य जाति धर्म में ऐसा ही होता है। मेरे प्रियो, और आगे बढ़ते हैं। सामाजिक पाप है झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, फूट, विभाजन, विधर्म, गुटबंदी, डाह। ईश्वर ने कहा कि डाह करना हत्या करने के बराबर है। अब आगे है व्यक्तिगत पाप, मतवालापन, लीला क्रीड़ा, विलासिता। मेरे प्रियो, ध्यान दीजिए कि वह सूची के अंत में लिखता है, इनके जैसे और काम हैं, अर्थात अभी और बहुत से काम लिखे जा सकते हैं। ऐसे काम करने वाले परमेश्वर के वारिस न होंगे। प्रभु यीशु ने उड़ाव पुत्र का उदाहरण दिया था कि वह सुअरों में ही नहीं रहने लगा था। सुअरों के बाड़े में रहने वाले सुअर ही होते हैं। यदि पुत्र वहां पहुंच जाए तो बहुत दुखी होगा और निकलना चाहेगा। यदि आप वहां रह रहे हैं तो आप बहुत बड़े संकट में हैं। इसका अर्थ यह है कि आप परमेश्वर की संतान नहीं हैं। अब शरीर के कामों की सूची देने के बाद पौलुस आत्मा का फल बताएगा। यहाँ अंतर पर ध्यान दें, शरीर के काम और आत्मा का फल। शरीर के काम वे हैं जो आप करते हैं। दस आज्ञाएं शरीर को वश में रखने के लिए दी गई थी। अब मसीही जीवन आत्मा का फल लाता है। शरीर आत्मा का विरोध करता है और आत्मा शरीर का विरोध करता है। शरीर के कामों की उसने एक लंबी सूची दी।
जो वास्तव में अधूरी है, क्योंकि वह लिखता है कि ऐसे और भी बहुत से काम हैं, परंतु मसीही जीवन को आत्मा का फल उत्पन्न करना है, जो केवल आत्मा के चलाए चलने से ही संभव है, और वह अब आत्मा के फल की सूची देता है। हम गलातियों की पत्री 5 अध्याय उसके 20 और 21 पद में पढ़ते हैं। लिखा है, मूर्ति पूजा, टोना, बैर, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, फूट, विधर्म, डाह, मतवालापन, लीला क्रीड़ा और इनके जैसे और और काम हैं। इनके विषय में मैं तुमसे पहले से कह देता हूँ, जैसा पहले कह भी चुका हूँ कि ऐसे ऐसे काम करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होंगे। मेरे मित्रों, आज इस वचन के प्रकाशन में आप अपने आप को देखें, क्या ये बातें आप में पाई जाती हैं? यदि ऐसी बातें हैं तो याद रखें कि आप शरीर में जीवन जी रहे हैं और आत्मा उससे स्वीकार नहीं करेगा। इसलिए आज मौका है कि आप अपने जीवन के लिए एक सही निर्णय लें।
पिछले प्रश्न का उत्तर है सी, दुष्टता। धर्मशास्त्र में पुराना नियम और नया नियम दोनों में खमीर को दुष्टता का प्रतीक माना गया है। आज का प्रश्न है, विश्वास के द्वारा उद्धार पाकर व्यवस्था का पालन करने पर एक विश्वासी खाली स्थान से वंचित हो जाता है। ए अनुग्रह, बी पाप, सी धार्मिकता, डी पुण्य। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएँगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, हमने देखा कि हम अपने प्रयास से परमेश्वर के स्तर तक कभी नहीं पहुँच सकते। उसको ग्रहण योग्य धार्मिकता को हम कभी प्राप्त नहीं कर सकते। अर्थात हमारे लिए कोई आशा नहीं है कि हम परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करें। मनुष्य कोई उपाय नहीं रच सकता, ना तैयार कर सकता, क्योंकि सब के सब पापी हैं। लेकिन परमेश्वर ने एक व्यक्ति हमें दिया जो स्वयं परमेश्वर है, और वह मनुष्य बना कि हमारे स्तर में आकर हमें छुटकारे का उपाय प्रदान करे। हमने देखा कि यीशु पर विश्वास मात्र से हम धर्मी ठहरते हैं।
हम पवित्र जीवन भी अपने आप से नहीं जी सकते। इसलिए जो यीशु पर विश्वास करते हैं, परमेश्वर उन्हें पवित्र आत्मा का वरदान प्रदान करता है कि सिद्धता की ओर आगे बढ़ सकें और हमारे जीवन में आत्मा के फल झलकने पाए, प्रकट होने पाए। दोस्तों, यदि आप अब तक अपने जीवन में इन सब का अनुभव नहीं कर पाए हैं तो आज ही अपने पापों को मानते हुए यीशु को अपना जीवन दे दें, उसे अपना उद्धारकर्ता ग्रहण कर लें और वह आपको अपनी धार्मिकता की झीलम पहना देगा कि परमेश्वर के सामने आप उपस्थित हो सकें और इस जीवन में पवित्रता का जीवन जीकर उस पवित्रता के आनंद को आप अनुभव करने पाए। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करें कि परमेश्वर आप सबों, हमारे सभी दर्शकों को ऐसा अनुग्रह प्रदान करें कि आप उस आत्मिक जीवन का आनंद लेते रहें। आइए प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने जो जीवन हमें दिया है वो भरपूरी का जीवन है, वो आनंद से भरा हुआ जीवन है। प्रभु, हम बहुत सी बार अपने पाप के कारण उस आनंद को महसूस नहीं कर पाते, अनुभव नहीं कर पाते जो पवित्रता में है, जो आपके प्रति आज्ञाकारी रहने में है, जो आपके साथ सदा बने रहने में है। पिता परमेश्वर, आपसे विनती करते हैं कि आप आज हमारे सारे दर्शकों को ऐसा अनुग्रह प्रदान करें कि वे आपकी उपस्थिति का आनंद महसूस करने पाएं, आपकी उपस्थिति में रहने के लिए वो तत्पर होने पाएं, आपकी उपस्थिति की आशीषों को वो अनुभव करने पाएं, ताकि प्रभु वो कभी भी इस आत्मिक जीवन से दूर होने का सोचने भी नहीं पाए और सदा प्रयास करते रहें कि वो आपके साथ पवित्रता में जीवन व्यतीत करें। पिता, हमारे सारे दर्शकों के लिए आप इस बात को पूरी करें, उनकी सहायता करें और उनके जीवन में ऐसे अद्भुत आनंद को भर दें प्रभु, जो आपकी उपस्थिति से है, जो आपके प्रति आज्ञाकारिता से है, जो आपके वचन पर चलने से है। महिमा और आदर पिता आपको देते हुए विनती यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, मुझे विश्वास है कि आज के अध्ययन के द्वारा आपने अनेक ऐसी बातों को सीखा होगा जो आपके लिए आशीष का कारण है। और यदि आप चाहते हैं कि हमें इस बात को बताएं तो फ़ोन, sms या पत्र का उपयोग करें। अगले प्रसारण में इस अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे और हम कुछ और गहरी बातों को वचन से सीखेंगे। तब तक परमेश्वर के साथ बने रहें और उसके साथ चलते रहें। धन्यवाद।